Ankita की डेथ से एक रात पहले Ankita के साथ जो कुछ रिसोर्ट में इतने समय से चल रहा था उसके बारे में Ankita ने किसी को बताया था। ये Ankita का खास दोस्त है जो जम्मू में रहता है और इसी ने Ankita का मामला पुलिस तक और मीडिया तक पहुंचाया है, क्योंकि Ankita के गायब होने के इनिशियल टू डेज़ तो पुलिस रिपोर्ट ही नहीं लिख रही थी और पुलिस इस मामले को दबाने की कोशिश कर रही थी क्योंकि रिसोर्ट का जो मालिक है वो बड़ा नेता है। Ankita के इस दोस्त ने Ankita से जो Chat में बातें हुई वो मीडिया हाउस में बताई और उसके बाद ये मामला सामने आया। सत्रह सितंबर को रात साढ़े नौ बजे Ankita ने अपने दोस्त से बात की थी। ये वो तारीख है जिसके एक दिन बाद रात को Ankita गायब हो गई। Ankita ने अपने दोस्त को टेक्स्ट मैसेज में कहा कि मैं रिसोर्ट में बहुत इनसिक्योर फील करती हूँ, मैं तुम्हें क्या बोलूँ। कल अंकित मेरे पास आया और मुझे कहा कि मुझे तुमसे कुछ बात करनी है। तो जम्मू वाले दोस्त ने कहा कि क्या हुआ, कॉल करके बताओ। Ankita ने कहा मैं कॉल नहीं कर सकती, बाहर आवाज़ जाएगी। दोस्त ने कहा ठीक है, टेक्स्ट मैसेज में ही बताओ क्या हुआ। बहुत अच्छा हुआ कि ये सारा कॉन्वर्सेशन टेक्स्ट मैसेज में हुआ। अगर ये कॉन्वर्सेशन उस दिन टेक्स्ट मैसेज में नहीं होता तो Ankita का जो case है वो इतना मजबूत नहीं बन पाता। Ankita ने आगे लिखा कि अंकित मेरे पास आया और बोला कि सोमवार को गेस्ट आने वाले हैं तो गेस्ट को स्पेशल सर्विस देनी होगी। इस पर Ankita पूछती है कि इसमें मैं क्या करूं, तो अंकित उसे कहता है कि तुम कह रही थी ना कि कुछ एक्स्ट्रा करेंगे। इसके रिटर्न में Ankita अंकित को कहती है कि मैंने कब कहा कि स्पा वगैरह करूंगी, इसमें मैं क्या कर सकती हूँ। फिर अंकित Ankita पर गुस्सा करने लग गया और कहने लगा कि गेस्ट देख रहे हैं ये क्या कर रही हो। इसके बाद जम्मू वाले दोस्त ने Ankita से पूछा कि तुमने इसका क्या जवाब दिया, तो Ankita ने कहा कि मैं ये सब नहीं जानती, तुम्हारी मर्जी आए जो करो। तो इस पर अंकित Ankita को ऑफर करता है कि तुम्हारी जान पहचान में कोई लड़की हो जो सर्विस दे सकती हो तो बताओ, क्योंकि गेस्ट दस हज़ार रुपये देने के लिए तैयार है। जम्मू वाले दोस्त ने Ankita को कहा कि कह दो उसे कि मैं शरीफ घर से हूँ और इस तरह की बातें मुझसे मत करो। Ankita ने कहा कि मैंने यही किया, मैंने अंकित को जवाब दिया कि मैं गरीब घर से हूँ तो तुम्हें क्या लगता है तुम्हारे रिसोर्ट के लिए मैं दस हज़ार में बिक जाऊंगी, तुम मुझे गेस्ट दस हज़ार रुपये देगा ये बात क्यों बता रहे हो, ताकि मैं लालच में आकर खुद ही ये काम कर लूँ। आगे Ankita ने क्लियर किया कि एक्स्ट्रा सर्विस मतलब सेक्सुअल। जम्मू वाला दोस्त कहता है हाँ मुझे पता है। Ankita ने अगले मैसेज में कहा कि पहले अंकित आया फिर दो और दोस्त आए, सभी मुझसे यही बात कह रहे थे ताकि मैं इनकी बातों में आकर हाँ कह दूं। जम्मू वाला दोस्त Ankita को कहता है कि उन्हें समझा दो कि इस तरह के ऑफर्स ना लेकर आए। आगे Ankita लिखती है कि मुझे इस रिसोर्ट में ठीक नहीं लग रहा, यहाँ पर गलत चीज़ें होती है, मैं यहाँ से जॉब छोड़ दूंगी। एक दिन भी ऐसा हुआ कि एक गेस्ट आया और उसने मुझे गले लगा लिया, उसने पी रखी थी, मैं कुछ बोली भी नहीं और अंकित ने मुझे कह दिया कि चुप रहना, कुछ मत बोलना, नहीं तो लड़ाई हो जाएगी।
फिर दोस्त ने कहा, कौन है वो, उसका नंबर दो, मैं पर्सनली बात करूंगा। यही पूरी Chat इसी जम्मू वाले दोस्त ने मीडिया को दी। मीडिया ने Ankita की news बनानी शुरू की। उसके बाद पुलिस के ऊपर दबाव बनाया और तब जाकर पुलिस ने Ankita की बॉडी या Ankita कहाँ मिसिंग है उसे ढूंढने की कोशिश की, वरना इस Chat से पहले पुलिस इस case को ही नहीं ले रही थी। Ankita के मम्मी पापा जो एक कमज़ोर फाइनेंशियल बैकग्राउंड से आते हैं, वो थाने से थाने भटक रहे थे, लेकिन उनकी रिपोर्ट नहीं दर्ज की गई, मामला दबाने की कोशिश की गई। जम्मू वाले इस दोस्त ने Ankita के गायब होने से एक दिन पहले की ये Chat जब मीडिया में दी और जब मीडिया ने खबर बना दी कि इस तरह की Chat हुई है, तब पुलिस पर दबाव बना और पुलिस हरकत में आई। आपको बता दें कि Ankita के इस मामले में तीन लोगों को गिरफ्तार किया गया है, जिसमें रिसोर्ट का मालिक पुलकित आर्य, उसका दोस्त अंकित गुप्ता और उसका एक और दोस्त सौरभ भास्कर जो कि रिसोर्ट का मैनेजर है, इन तीनों को गिरफ्तार कर लिया है और इन पर हत्या का case दर्ज किया है।